आपको ओन हो और मेरे सामने क्या कर रहे हो सेख चिल्ली मैं मोद का फरिष्टा हूँ क्या आप मुझे डरा लिए हो मैं तुम्हे डरा नहीं रहा हूँ मैं किसी की रुह निकालने आया हूँ आप मुझे मारना है ने ने मुझे अभी नी मरना मुझे अभी नी मरना सेख चिली, मैं तुम्हें मारने नहीं आया हूँ, मैं किसी चीटी की रुह निकालने आया हूँ क्या, पर चीटी की रुह भी आप ही निकालते हो हाँ हाँ, हम सब की रुह निकालते हैं, सभी में जान एक जैसी होती है, चाहे वो हाती हो या चीटी परिष्टा जी आप को अंदे चीटी की जान लेना है हो जो तेरे पैर के नीचे है तू अपना पैर हटा ले वरना मैं उसे वहीं मार दूँगा उसकी मोत का जुम्मेदार तू होगा मगर परिष्टा जी आप मुझे क्यों दिखलाए दिये सेख चिली हम तुझे इसलिए दिखाए दिये तू एक नेक बंदा है अगर ये चीटी तेरे पैर से मर जाती तो तू एक गुनेगार बन जाता इसलिए हम तेरे सामने आए हैं परिष्टा जी आप मेरे साथ दोस्ती कर लो करोगे नहीं हम किसी इंसान से दोस्ती नहीं करते परिष्टा जी आपको मुझे दोस्ती करने पड़ेगी सेख चिली मैं चीटी की रूह निकालने आया था मेरे पास इतना टाइम नहीं है आप मेरे घर चलो रुखसाना आती कि चाहिप लोगा ये मुझे अपने घर बुला रहा ये मुझे से क्या चाहता है मैं इससे पूँच लेता हूँ या फिर मेरे से दोस्ती कर दो या फिर मेरे से बाता करो मेरे घर आओगे अगर मैं तुससे दोस्ती करूँगा पता नहीं तू मेरे से क्या मांग ले देखो मैं आपसे कभी कुछी नहीं मागूँगा और ना कभी आपको परहसान करूँगा फिर तुम उससे दोस्ती क्यों करना चाहता है मैं आपसे दोस्ती इसलिए करना चाहता हूँ जब मेरा खुदा कहां से बुलाव आए हर पांस साल पहले मुझे ख़त भेज दिया करो लगातार तीन ख़त भेजो ताकि मैं मरने से पहले मूत के सेयरी कर लूँ और कुछ कभरोर खोदने वाली के लिए पैसे जोड लूँ और मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए इसलिए मैं आपसे दोष्टी करना चाहता हूँ ठीक है सेख चिल्ली मैं तुझे हर पांस साल पहले एक ख़त भेज दिया करो आँ भाईदा नहीं चाहिए और पंद्रे साल मैं मुझे तीन चिटी भेज दियो हमारी तुमारी दोष्टी पक्की ठीक है सेख चिल्ली तुम मुझे नेक आदमी लगते हो आज से तुमारी हमारी दोष्टी पक्की दोष्ट है दोष्ट है ठीक है वे वागी मौत का परिष्टा वेट की जान अब माजा गया सेख चिल्ली अब पंद्र साल तक तु किसे मरने वाला नहीं पंद्र साल का एगरिमेंट बढ़िया करगा दोष्ट अब मैं मोश्ट जीऊंगा अब मैं कुशी भी करूँगा किसी के मिसाले कर लपटे मार दिया करूँगा ये ठीक है ओओ शेक्चिल्ली जरा एक मिनट सुनिया चाब आधा मैं बोल शेक्चिल्ली दुआ सलाम भी भूल गया ये दुआ सलाम करा तुद बहुत बड़ा कबान ना तुद दुआ सलाम करो पै अपनी जिन्द की जीरे अब बिल्कुल पागली है पागले मना काम करो तू जा पै हमार तो 15 सल का एकरिमेंट डोराम का एके पागल है यार कुदा मज़े लेने अब को मैं मुर्गी मज़े लेता हूँ चल दे खंडाला क्या पागल पने कभी लड़की नी देखी क्या क्या अपे मैंने का उच्छटा लिया इसका भाई दे अगलास बत तम इचको के तो आग मारू तू ऐसा नी मनने आग के मार्रा मेरी प्यार के दरपतू अच्छा तू अच्छा तू ऐसा नी मननने चल चल तू चल भई आरा तेरे गड़ी आरा ठीह एक चल तू तो पिरवे आरा में हैर पिर ना कुआ परूल ना कि पाल रहा वार जाता उंड़ रापी जाता हूं और फिशाता उंड़ी अच्छा तर शारी निए उच्छा नियोने आगा परूल समाही दे नी यहेंगा परूल किया समझू तुम मुझ पर कहीं जाकर ऐसान निकरते घर से भार तो चले जाते हो कभी कमा कर तो निलाते अगर तुम्हारा यह हाल रहा तो मैं अपने अप्बू के यह चली जाओंगी अप्बू के जली जाएगी अप्बू की जाओं जाके दिखाओं मैं अभी जा रही हूं बेटा सेक चिली अब मैं मरने वाला दोनी पीवर लेटर के पांशी का डिरामा करता हूं उक्सान अब रहता हूं क्या उए यह सोच रहे है हूं अप्बू का नाम लेता ही हो गए सिट्ट्पि गुल dł साली गुल गुल अभी कर के जिखाओं गुल तुझते गुल कर के दिखाओं गुला कर के दिखाओं पॉल पॉल पाल तुबल साली ऐसा नहों कभी सेग जी मेरे इबक कर उतार दे बेटा रुक्साना निकल ले तु यहां से जब सेग जी का गुस्सा ठेंडा हो जा जब आज़े यह इसका सामनी लगां को फांसी देख रही है है को चली गई वह ठीक है जा अब भर के दिखांगा से पूरा ड्रामा पूरा करना ना थोड़का भागी घरते भागी देखा विद्व का रही है वह है अलेकल कुछल मोजा बांसी सच मुझे विलाज अपंदर रता पहले एंडोल है अले फांसी दूसर तरीक दोभा ओ अप्येट बागांगा अपसी feed कुछ नी भूलूंगी है नहीं ने चौड़ परधान का परधान कंवाइब boxes जा लेंगे किसी से अरोब यह सुनी हो में अरोच चले है हां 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 हा रोशation है तु ज्हाव कि कि chancellor Holl theress यह बदिशसा लड़की छेड़नी बत हमां so लोग तो इसलिए है कि तेरे मोहले वालों को भी पता लग जाए कि तू कितना बत्तमीज है क्या आपके साथ बत्तमी जी शेक जी क्या कह रहे हैं ये लोग ये तो पागल है रुक्साना पागलों के मूह लगेगी क्या हुआ भाईजान हमें बताओ बताना क्या मेरी तर पाग मार रहा था और मस्ता ये कह रहा था कि तू मेरा कुछ ने पिगड़वा सकती बहिया जो कहना है मुझे कहलो मैं हाथ जोड़कर माफी मांगती हूँ आपसे मैं भी आपकी बहन जैसी हूँ पर इन्हें माफ कर दो ठीक है जब तुम मेरी बहन जैसी हो तो इसे तो समझाओ कुर्पा पाड़को और बहन जी ये रस्टी कैसे पढ़ी है कि रसी के बारे में तो यहें बताएंगे रसी की सुलो हाई है हमारे अँड़को पासी देगर महरते हैं कि मैें तो उपढ़तु नहीं भाहां आप जान तो ओ से मेरी लिट से बाहर है सब्सक्राइब यस क्य है झा आप ठीक आपाई अब जाले जोड़े घर में रोड़ी खाने को है नहीं रिष्टेदार जोड़े उदा भाइया बना ले शाले हूँ यह खवाद प्राथे है बारसिलाओं शेक जी शो रहे ओभी तक उठ जाओं देखना कि पूरच चड़ी आया शेक जी चाय पिलो उबाचाय वागा लाई शेक जी तुमारे तो बाल भी सफेद हो गया वह जाया दो जालोगों मेरे पर कोई फरक निपड़ता अभी तो मेरे बाल 15 साल है 15 साल अबात तो कुछ नहीं समझेगी चोड़ चोड़ी बात कुछ नहीं रखा शेक जी मुझे माफ कर दो बार उसाना तेरी गलती तो थी नह पर तुमा मुझे कर दे नहीं नहीं मेरी गलती थी कोई बाद ना चल छोड़ था थंडी चाहिए लाइए रवसरा तो इती देर मैं थंडी ही शेक जी आज तुमारी हिम्मत सी ओ तो कुछ काम कर लो आई मसी क्या हिम्मत से तो ना बढ़ा थी हां तो प्यार से कह रहे ते हि करूंगा ठीक है शेक जी जाओ दियान रखना अपना शेक जी दियान दियान तो भी रखियो मैं दुबर रोटी खाना हूंगा ठीक है कितने अच्छे हैं मेरे शेक जी या अल्ला आज तो शेक जी को कोई काम दिलवाई दे ना यार भूग लग रही है थोड़ा सा खाना खा देता हूं फिर निकल जाओंगा अब बाई जान कैसे बैठे यो बैठना क्या थक गया था मैं इसलिए स्कोचा बैठ जाओं तुम यही रहते हो हाँ हाँ अजी कुछिना वैसी बेड़ गयता है, मुझे तो अपने घर जाना घर जाना? भूग लगा रोटी खा रहे ना अपने होटेल हैं तुमारा ही होटेल है यह है तुमारे तो नोकर सर्भ महारे लग रहे हैं यह हाँ मुझे पानी पीना था, नल कहा है मुझा जाओ जाओ वह यह पीचे पीचे तो इसमान में आपने हैं रख जाओ अधर रहारा हम जाओ यहां तो कोई छुबिन नहीं सकता है यह वह ब्लाव दो मैं पानी पीकर राता हूं पीले जागे अंखो बढरा यह पर अपर मैं दो चला अपने और गर में अच्छे ताल कि अगर बेटा अधे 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 मुल्ला जी बेटे रखे पुर जो जो और में पाई निदर आना इधेरा निए निद्ट वूंद आप इस तक तुम्हारा होटल कमारिक यह डब परका वो लेगिया वा भाई मालिक तो हमें हमें क्या पता कौन है का आँ या वो आमें क्या पता भूज तो रोटे खाने थी उड़े कि लाद होगया ना कर दो नेकरो डिया जो तो बाद किसे ने देखा लगी ताल बेटे देखता हूं क्या क्या माल इसा को अपैरू रुक्सान अगही ने देखता उचाहिक वाज रिकरवादू प्या पंछानदी के जीवल यूतहे शेख जो पर जो साना अंडितिक्षण अबूद है आपए ड़ देख तो हम अलाया हुँ अलेकिन शेख जी यह इतना सारा माल लाइक आसे हो तुम मुझे क्या पता मैं क्या जानूं अर्शाल का छीन का भाग आया अब धन्वान होगे रुक्षानम माला माल होगे शेक जी ये हराम की दोलत हम कितने दिन खा लेंगे मेरा दिल मुझसे ये पूछ रहा है और सेक जी जिन्दी की कभी पता नहीं दो पल की जिन्दगी है कब खतम हो जाए मुझे पता मुझे पता होता है तुझे क्या पता पगली 15 साल का तो मेरा अग्रिमेंटी है शेक जी मैं इस दोलत को अपने गर में रखने वाली नहीं हूँ जाओ उसे ढूंड़ो जिसकी है और उसे वापस दे कर आओ अराम से रहे ही दिया हो तक लबन रही है है जिबकर मैं अपनाव दिया होगा अपनाव दिया हूँगा दूर्स शांत बेढ़ जा ए याला सेब्दी ओ कहां से हराम का खाने के आदत पड़ गई जो इनों आइसा करा अग्बर अ अ कुर्द एक्बर अल्हा हुआ एक्बर अल्हा हुआ याल्लाहु आधियु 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 आधियुआ झाल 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 आप थक्या मैं तो थोड़े बैठता हूँ और आम करके जब ढूनूँगा देना थे सेख चिल्ली यहां कैसे बैठा है सेख चिल्ली मैं तेरी रुह निकालने आया तेरा टाइम पूरा हो गया है सेख चिल्ली तु दोस्त कहलाने के लायक नहीं है तु अपनी जिम्मेदारी से भटक चुका है तु अब भी नहीं समला तो तुझे माप करने वाला कोई ने जब से तुझे दोस्त बनाया है तुने तो अपना रवया ही बदल दिया क्या बदल दिया मैंने तु हराम की दोलत खाके अल्ला ताला की इबादत भी घूल चुका है तु गुनेगार है दोस्त तुमने अपनी बात पूरी ने की तुम जूटे हो कैसे मैं जूटा हूँ ना में जूटा हूँ और ना में रहूँगा तुम कह रहे थे कि मैं पांस साल में खत लिखा करूँआ खत लिखा बोलो अरे पागल मैंने तो अपना वादा निभाया तू ही खत ना पढ़ सका तो मैं क्या करूँ दोस्त मैं समझा नहीं कद भेजा खत मैं खत तो खत तुमने एक परचिम नहीं भेजी कभी सुन कब भेजा जब तेरे सर के दो बाल से बेद हुए वो मेरा पहला खत था तू से ना पढ़ पाया तो मैं क्या करूँ क्या ये खत था दूसरा खत जब भेजा जब तेरी आखों की रोसनी कम होने ले या ये खत होते मैं ता समझाए नहीं मैं ता सोजने सब कमजोरी आ गई आख सुन्द्या गई अरे तूने तो इतने गुना कर लिए तू बिना खत जाने की तैयारी कर ले क्या फरिष्टे दोस्त जरह मत मैं तुझे समझाने आया हूँ तोस्ती के खाती अब जो तिरी बागी जिन्दगी बची है उसे अल्ला की रहा में खर्च कर दे दोस्त मैं तो वागी बहुत गुना कर दिये अब क्या कर दो अब तू ये कर जिन लोगों से तूने बत्तमीजी की है उन लोगों से माखरी मांग ले और जिनका माल चीना है उन लोगों का माल वापिस कर दे और अल्ला से तूबा कर दे मगर वे लोग मुझे मिलेंगे कैसे और कहां मिलेंगे पहले ढूंड ढूंड के तक लिया सेख चिली तो तू अब सुन अगर तेरी बीवी अल्ला वाली ना होती तो तुझे माप करने वाला कोई नहीं होती और जिने तू ढूंड रहा है वो लोग तुझे अपने आफ मिल जाएंगे सेख चिली जो आदमें गुना करके अल्ला से माफी मांग लेता है अल्ला उसे माफ कर देता है जाओ अपनी बाकी जिन्दगी नेक काम में लगा जिन्दगी पूरी जिन्दगी तरकीब से और टर्षान्यटी जो लेंगे नेक काम करेंगा या जहां मिलों गिलेंगे उसका देता है कि में एक प्रहर इंती गुनाओं की तोबा कर लों है बारियान बाईयान मुझे माफ करते हैं आपको पुराबलाका आपके बैन को पुराबलाका मुझे माफ करते हैं हो सकते हैं मुझे माफ करते हैं चलो कोई बात निक गलती सल्टी हो जाती है हमने तुम्हें माफ कर दिया है जाओ अग्या जान और कुछ लां बस खाना पेट खाना मेरा तो पेट भरने वाला है भूका था खाना खालिया खुदा तेरा भला घर है वह बहाती हमाई हぁ जी तुम जानते ओ यनं रुज है यह माल आ यह भागया ईता खिन यह भागया है मैरे बास खुचिए मैरे पाले यह ये लोपना माल अभना पूरा प्रस्चै कर लो फुरा प्रन डिपा देख लो यहال ला यह या यह यह उक्ति कर अभा है Savior मौला तूने आज ये दिन मुझे दिखा दिया भाई जान फिर तो आपको बहुत परेशानी हुई होगी परेशानी की सुन ले मेरी बहन जी मेरी एक छोटी बहन है ये माल उसकी सुस्राल वालो का है मैं तो उसे देने जा रहा था इसके चक्कर में आज तक मेरी बहन घर जाता है ये अपना टिपा ले जाओ भेन हाज जी बाइजान आज मेरी छोटी बहन को उसका घर मिल जाएगा हाज जी बाइजान मैं चैन से जी सकूंगा कोई बात नी बाइजान सब ठीक हो जाएगा मेरा मौला तूम दोनों को खुश रखे मैं जा रहा हूँ बहन में जा बाइजान खाना तो खा लेते और बस बेन मेरा तो पेड़ भर गया अल्ला तुम दोनों को खुश रखे मैं जान मुझे माफ करते ना मेरे से बहुत बढ़ी भूल हो गई बाइजान इनकी तरफ से मैं भी माफ मांगती हूं आपसे बाइजान मैंने आपको माफ किया मेरे अल्ला ने माफ किया पर इस इंदिगे में कभी किसी के साथ दुमारा मत करना आपसे बाइजान करते हैं कभी कोई गुना नहीं करेंगे आपसे बाइजान मैं माफ कर दो हमने आपका तील तुकाया कि देखा सेग जी तुमारे लालच ने किसी की जिन्दी की तभा कर दी अल्ला से तोबा करो और सब बुरे काम छोड़ दो परसाना आज मस्जीद में जाके खुदा से कहूंगा कि मैंने जिन्जिन को दुख पहुचाये हैं मेरे जीमन के सारे सुख उनकी जोली में टालते और उनके सारे कम मेरे हिस्से में देते क्योंकि मैं उनका बहुत बड़ा गुनेगार हूं मैं गुनेगार हूँ रुक्सा ना बहुत बड़ा गुनेगार हूँ शेक जी तुम अब भी अच्छे काम करोगे और टाइम पर नमाज पढ़ोगे तो अल्ला ताला तुम्हें माफ कर देगा वो बड़ा रहीम है मैं तुम से वादा करता हूँ मैं आज के बाद कोई गलत काम ने करूँगा कोई गुना नहीं करूँगा इससे किसी का दिल दुखे ठीक ने बाइजान तो हम अगली फिलिम में फेर मिलेंगे